बीती नौ मार्च यानि की होली की एक दिन बाद फिल्म इंडरस्टी को बहुत बड़ा जटका लगा था दरसल नौ मार्च को बॉलोवर डारेक्टर, राइटर, एक्टर और कॉमेडियन सतीश कौशिक का निधन हो गया था उन्होंने रात करीब ढ़ाई बजे अंतिम सास ली, अभी नेता अनुपम खेर ने सबसे पहले सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरीए इस दुखत ख़बर की जौनकारी दी थी आठ मार्च यानि के होली के दिन, वो अपने एक दोस्तर के निमंतरण पर दिल्ली होली मनाने आई थे होली के अगले दिन उनके सीने में अचानक दर्द होना शुरू हुआ और उन्हें जल्दी से जल्दी अस्पताल ले जाया गया जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत खोशित कर दिया सतीश कौशिक की अचानक हुई मौत से पूरी फिल्म इंडस्ट्री में शोक की लहर है सतीश कौशिक को लेकर शुरुवाती जान्च में बताया गया कि उनकी मौत हट अटेक से हुई है हाला कि अभी तक उनकी पोस्ट माटम रिपोर्ट में ही आई है उनका पोस्ट माटम दिली के दीन दयाल अस्पताल में हुआ था पुलिस भी सतीश कौशिक की पोस्ट माटम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है वोस्ट माटम रिपोर्ट के इंतजार के दोरान ही नया टन ले लिया है तमाम मीडिया रिपोर्ट के मुदाबिक दिल्ली पुलिस के क्राइम टीम को गुरुगराम के पतंजली फार्म हाउस से कुछ दवाई मिनी है जिन में कुछ regular दवाईं शामिल हैं जैसे कि शुगर से लेकर गैस तकी मगर कुछ दवाईं ऐसी हैं जुने लेकर पूछता चोगी शतीश कौशिक की जुसरात मौत हुई तब वो उसी फार्म हाउस में ठहरे थे यहीं देर रात उनके सीने में दर्द उठा तो फिर कथित हार्ट अटेक की वज़े से उनका निधन हो गया पुलिस जांच में जुटी की है जो होली पार्टी के वक्त फार्म हाउस में मौजूद थे पुलिस उस उद्योग पती से भी पूछताच करना चाहती है जो कौशिक की मौत के बाद से ही फरार है दिग्गा जवीनेता सतीश कौशिक का जन्म 13 अपरेल 1956 को हुआ था उनकी ब्रेक आउट भूमिका शेखर कपूर की मिस्टर इंडिया फिल्म में कैलेंडर की थी उन्होंने जाने भी दो यारों मंडी और वो साथ दिन जसे शुरुआती रिलिस के साथ भी प्रभाव डाला था उन्होंने गोविन्दा और अक्षे कुमार के साथ भी कई फिल्में की सल्मान खान की मशूर फिल्म तेरे नाम का निर्देशन सतीश कौशिक नहीं किया था सतीश कौशिक का अंतिम संसकार नौमार चाने की गुरुवार को मुंबई में ही किया गया बॉलिवुट के कई महान हस्तियां सतीश कौशिक को अंतिम विदाई दिने पहुंची थी अक्षे कुमार, सल्मान खान और अनिल कपूर ने सतीश कौशिक के निधन के बाद ट्वीट कर भावुक पोस्ट शेयर किये बता दें कि अक्टर के परिवार में उनकी बेटी वन्शिका और पतनी शशी कौशिक है सतीश कौशिक आखरी बार OTT पर रिलीज हुई फिल्म छतरी वाली में नजर आये थे मौत के बाद अक्टर को फैंस की फिल्म इमर्जनसी में देख सकेंगे कंगना रनौत की इस फिल्म में सतीश कौशिक बाबू जगजीवन राम के किरदार में दिखेंगे अब पुलिस इस मामले में जाच में जुटी है ये देखना दिल्चस्प होगा कि सतीश कौशिक की मौत का ये केस की सोर करवट लेता है और पूरी जवांच के बाद पुलिस के हाथ क्या लगता है विरे रिपोर्ट पंजाब की सुटीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दवाई